नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं। कहाँ से क्या खबर आई है तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों। आज यहाँ पर अंबाला से नियमित करने की पॉलिसी बनाने को लेकर विज से मिले एनएचएम कर्मचारी। जी हाँ, हरियाणा के एनएचएम कर्मचारी दोस्तों स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज से मिलने पहुंचे हुए थे अपनी मांगों को लेकर। इनकी प्रमुख मांग दोस्तों है तो सरकार इनके लिए पॉलिसी बनाकर इनको पक्का करे। जी हाँ, मणिपुर की तर्ज पर एनएचएम कर्मचारियों को पक्का किया जाए, इस तरह की मांग इन्होंने यहाँ पर उठाई है और इनको सम्मानजनक कर्मचारी का दर्जा दिया जाए। कर्मचारियों का आरोप है कि हरियाणा के कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 221% से बढ़कर 230% हो गया है, जबकि एनएचएम कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 212% के हिसाब से ही दिया जा रहा है। 2022 से एनएचएम कर्मचारियों का महंगाई भत्ता लंबित पड़ा है। एनएचएम कर्मचारियों ने सबसे प्रमुखता से दोस्तों जो मांग उठाई है वो है पॉलिसी बनाकर इनकी सेवाओं को नियमित किया जाए या फिर सर्व शिक्षा अभियान की तर्ज पर अठावन साल की आयु तक सेवा सुरक्षा प्रदान की जाए। तो एनएचएम कर्मचारी दोस्तों यहाँ पर पहुंचे हुए थे अनिल विज जी से मिलने के लिए यहाँ पर अम्बाला में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं फतेहाबाद भास्कर से जगाधरी में 10 जनवरी को आक्रोश रैली करेंगे सभी अतिथि अध्यापक। जी हाँ, अतिथि अध्यापकों ने सरकार को याद दिलाया नियमित करने का वादा। तो सरकार ने इनको नियमित करने की दोस्तों जो है एक तरह से बात बोली थी, तो उसी को याद दिलाया जा रहा है जो गेस्ट टीचरों के द्वारा। 18 साल से दोस्तों जो गेस्ट टीचर कार्यरत हैं, हजारों गेस्ट टीचर दोस्तों लंबे समय से प्रदर्शन करते आ रहे हैं नियमित करने की मांग को लेकर। जब कोई पार्टी विपक्ष में होती है तो इनको आश्वासन दे देती है कि भाई आपको पक्का किया जाएगा, लेकिन जैसे ही सत्ता में आते हैं फिर उनकी मांग पर ध्यान नहीं दिया जाता। कुछ इसी तरह का काम दोस्तों इस सरकार ने भी इनके साथ किया है। सरकार में आने से पहले 2014 में दोस्तों तो इनको वादा किया गया था कि आपको जैसे ही सत्ता में आती है भाजपा तो पक्का कर दिया जाएगा, लेकिन आज तक आप लोग देख पा रहे हैं कि धरने प्रदर्शन कर रहे हैं। दूसरी तरफ मुख्यमंत्री हो या शिक्षा मंत्री लगातार बयान दे रहे हैं कि जो गेस्ट टीचर है उनको पक्का करने का कोई प्रावधान फिलहाल के लिए नहीं है। तो धरनारत जो अतिथि अध्यापकों ने दोस्तों इसी के विरोध में जो है अभियान, पोल खोल अभियान दोस्तों चलाया है और राहगीरों में बांटे पर्चे आप लोग देख पाएंगे। तो जो गेस्ट टीचर हैं वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, झुकने के लिए तैयार नहीं है। वहीं पर आप लोगों को बता दें आशा वर्कर दोस्तों 12 को स्वास्थ्य मंत्री के आवास पर प्रदर्शन करने जा रही हैं। जी हाँ, 12 तारीख को इन्होंने यहाँ पर बताया अगर आज यानी कि 8 जनवरी तक स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से वार्ता का कोई एक तरह से न्योता नहीं मिला तो ये 12 जनवरी को प्रदर्शन के लिए पहुंच जाएंगी। जी हाँ, इनका आरोप है कि इनकी जो पेमेंट है, जी हाँ बताया गया है इसमें यहाँ पर जो आशा पे ऐप है वो बंद पड़ी है 6 महीने से, जिसकी वजह से इनकी पेमेंट रुकी, रुक रही है। तो रुकावट आ रही है पेमेंट में और पेमेंट नहीं मिलेगी तो भी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है इस वजह से। तो इनका यहाँ पर कहना है कि इनकी पेमेंट विभाग भी क्लियर नहीं कर रहा है। 19 अक्टूबर 2023 को वर्कर की 73 दिन की हड़ताल के बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल से वार्ता के बाद समझौता हुआ था। इसमें हड़ताल के दौरान 3 महीने के छः हज़ार रुपये फिक्स में इक्कीस सौ रुपये की बढ़ोतरी की फाइनल जो फाइल है दोस्तों वो भी मंत्री ने रोक रखी है। अगर 8 जनवरी तक स्वास्थ्य मंत्री वर्कर के प्रतिनिधिमंडल से वार्ता नहीं करते हैं तो उनकी समस्याओं का समाधान नहीं करते हैं तो मजबूरी में 12 जनवरी को दोस्तों जिले की जो आशा वर्कर उनके निवास पर प्रदर्शन करेंगी। तो आप लोग देख पाएंगे किस तरह से फाइल इनकी जो है रुक गई है, जो घोषणाएं की गई थी, जो समझौते हुए थे मुख्यमंत्री साहब के साथ, उन पर आगे काम नहीं बढ़ा। इसके बाद बरवाला से अपडेट है, 15 जनवरी को उपायुक्त कार्यालय पर होने वाले प्रदर्शन में शामिल होंगे मनरेगा मजदूर। जी हाँ दोस्तों, मनरेगा मजदूर यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे नारनौंद में भी और यहाँ बरवाला में भी आवाज़ उठा रहे हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। 15 जनवरी को हिसार में दोस्तों जो होने वाला प्रदर्शन है उसमें ये बढ़ चढ़ कर भाग लेंगे। बता दें आप लोगों को मनरेगा मजदूर भी लंबे समय से दोस्तों जो मांगे उठाते आए हैं और इनके हक हैं जो वो मांग रहे हैं। जी हाँ, सबसे बड़ी जो परेशानी होती है इनको काम जो सरकार की गारंटी है 100 दिन की, वो कभी भी पूरा 100 दिन नहीं मिलता है साल में। और फिर जो पैसे मिलते हैं तो पैसे मिलने की बारी आती है तो वो भी लटके ही रहते हैं, कभी मिलते हैं कभी नहीं मिलते हैं, देरी से मिलते हैं। इस तरह की समस्याएं मनरेगा मजदूरों के सामने भी बनी रहती हैं। महेंद्रगढ़ से अपडेट है, अनुबंधित विद्युत कर्मचारियों ने मांगों को लेकर किया रोष प्रदर्शन। जी हां दोस्तों, संगठन कच्चे कर्मचारियों के लिए अट्ठावन साल तक रोजगार सुरक्षा यहां पर मांग रहा है। सम्मानजनक वेतन की मांगों को लेकर यहां पर दोस्तों जो है इन्होंने प्रदर्शन किया है। जी हां, बता दें आप लोगों को सभी कर्मचारियों ने फील्ड में उतरकर यह काम दोस्तों जो है करना शुरू कर दिया है। वही सरकार के जो है उसके अपनी जो मांगे उठानी शुरू कर दी है। अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ की बैठक दोस्तों रविवार को निगम के सिंघाना रोड स्थित सर्कल कार्यालय में दोस्तों यहाँ पर हुई है अपनी मांगों को लेकर। तो अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ का आरोप है कि 3 साल से दोस्तों इनका वेतन नहीं बढ़ा है, तो सरकार से चाहते हैं कि इनकी जो है वेतन में बढ़ोतरी की जाए और रोजगार की सुरक्षा इनको प्रदान की जाए। कुरुक्षेत्र से अपडेट देख लीजिए, मिड डे मील वर्कर 11 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास पर करेंगी प्रदर्शन। तो मिड डे मील कर्मचारी भी दोस्तों डेली अपडेट दे रही हैं और अपनी जो तैयारियों में लगी हुई हैं। बताया जा रहा है भाई किस तरह से जो है सैलरी भी 10 महीने की ही मिलती है इनको और वो भी समय पर नहीं मिलती है। साथ में इन्होंने वेतन बढ़ोतरी भी 3 साल पहले ही हुई थी, इसके बावजूद आज तक सरकार ने वेतन में कोई बढ़ोतरी नहीं की है। तो इसे मिड डे मील कर्मचारी खासे नाराज हैं और 11 जनवरी 2024 को करनाल के सेक्टर 12 में मुख्यमंत्री आवास पर राज्य स्तरीय प्रदर्शन दोस्तों ये करने जा रही हैं। 65 साल तक रिटायरमेंट आयु की दोस्तों ये मांग कर रही हैं। इसके बाद देख लीजिए जिनसे अपडेट है, राशन डिपो होल्डर भी दोस्तों अब अनुबंधित विद्युत कर्म कर्मचारियों की तरह से दोस्तों सरकारी कर्मचारी का दर्जा मांग रहे हैं। जी हाँ, राशन डिपो होल्डर का ऐलान 15 तक मांगे नहीं मानी तो 16 को दिल्ली में करेंगे प्रदर्शन। और प्रदर्शन के लिए इन्होंने यहाँ पर दोस्तों बता दिया है, ये चाहते हैं कि कम से कम इनको अगर पक्का कर्मचारी, वैसे तो सरकार घोषित करे पक्का नहीं तो कम से कम अनुबंधित कर्मचारी घोषित करे और साथ में पचास हज़ार रुपये न्यूनतम वेतन लागू करे, मानदेय लागू करे। इनकी जो रिटायरमेंट आयु है पैंसठ से सत्तर साल दोस्तों जो है उसको किया जाए। तो ये भी दोस्तों चाहते हैं कि इनको भी सरकार अपने अंडर में ले और जो है कर्मचारी के तौर पर इनसे काम ले और कर्मचारी की तरह ही इनको सैलरी दे। आगे देख लेते हैं। जींद से अपडेट है, स्वास्थ्य कर्मचारियों की मांगों को लेकर शिष्टमंडल व सरकार में होगी वार्ता। जी हाँ दोस्तों, वार्ता की बात सामने आ रही है। बता दें आप लोगों को स्वास्थ्य सुपरवाइजर संघ की दोस्तों ये अपडेट है। बताया गया है यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाएं महानिदेशक हरियाणा की तरफ से स्वास्थ्य सुपरवाइजर संघ को प्राप्त हुआ है जो प्रस्ताव बातचीत का। तो इसमें इन्होंने बताया है भाई लंबे समय से जो है कर्मचारी काम करते आ रहे हैं और इन्होंने एक सौ सबसे बड़ी बात का विरोध जो किया है वो है स्वास्थ्य सुपरवाइजर संघ के दोस्तों जो है 1500 पदों को समाप्त कर दिया था, उसको दोस्तों ये बहाल करवाना चाहते हैं। पिछले तीन साल से लगातार ये आंदोलनरत हैं और 1500 से ज़्यादा पंचायतों ने दोस्तों प्रस्ताव पास करके इनको दिया है और इन्होंने आगे भेजा है कि भाई जो है इन पदों को समाप्त नहीं किया जाए, लेकिन अभी तक बहाली का कोई यहाँ पर प्रोसीजर नज़र नहीं आ रहा है। तो ये चाहते हैं कि इनकी मांगों पर ध्यान दिया जाए। अगर मांगों पर ध्यान नहीं दिया गया तो 15 जनवरी को राज्य के सभी सिविल सर्जन के माध्यम से दोस्तों ये मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन देंगे। इसके बाद 30 जनवरी को सभी विधायकों और सांसदों को ज्ञापन सौंपेंगे। बारह बाईस फरवरी को दोस्तों महानिदेशक स्वास्थ्य सेवाओं हरियाणा के पंचकुला कार्यालय के सामने दोस्तों अनशन भी करेंगे अगर इनकी मांगों पर ध्यान नहीं दिया गया तो अनशन के लिए भी तैयार हैं दोस्तों यहाँ पर कर्मचारी अगर इनकी मांगों पर ध्यान नहीं दिया जाता है तो। और लास्ट में यहाँ पर देख लीजिए, आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर के लिए बारहवीं पास का प्रस्ताव। जी हाँ, शैक्षणिक योग्यता में बदलाव की तैयारी यहाँ पर दोस्तों सरकार कर रही है। जो आंगनबाड़ी हेल्पर है और जो वर्कर है, बता दें आप लोगों को फिलहाल आंगनबाड़ी वर्कर की शैक्षणिक योग्यता दसवीं है और हेल्पर की पाँचवीं है। तो इसमें बदलाव यहाँ पर इसकी संभावना नजर आ रही है, बदलाव करने जा रही है सरकार। अब देखते हैं क्या कुछ इसमें रहेगा, कब तक होगा। बता दें साथ में ये भी कि प्रदेश में फिलहाल पच्चीस हज़ार नौ सौ बैसठ आंगनबाड़ी केंद्र हैं, इनमें एक हज़ार से ज़्यादा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पद खाली पड़े हैं। तो यहाँ पर शिक्षा में बदलाव के बाद हो सकता है इस पर कोई बड़ी भर्ती भी देखने को मिल जाए, जो योग्यता है शैक्षणिक योग्यता। दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.